Welcome to RAJAN ITI YouTube channel. इस वीडियो में देखेंगे NHPC की तरफ से अप्रेंटिस की एक भर्ती आई है, तो यहाँ से इसमें देखेंगे कि कौन-कौन ट्रेड वाले अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका भी ट्रेड है, जो ट्रेड इन्होंने दिया है, तो आप भी अप्लाई कर सकते हैं। पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिल जाएंगे। सबसे पहले आपको इसके लिए करना क्या होगा, इसकी जो वेबसाइट है वहाँ पे आपको जाना होगा, या आप सर्च मारेंगे तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आप आ जाएंगे। अभी आप देख सकते हैं ये ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पे आप करियर सेक्शन में आएंगे तब आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे जो है नोटिफिकेशन आया हुआ है। यहाँ पे सिंपली क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने डाउनलोड होकर के इस तरह से एक पीडीएफ आपके सामने खुल जाएंगे। इस प्रकार से नोटिफिकेशन खुल जाएंगे। आप देख सकते हैं NHPC लिमिटेड की तरफ से नोटिफिकेशन आई है अप्रेंटिस की, ठीक है। तो अगर आप अप्रेंटिस करना चाहते हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आप यहाँ से देखेंगे, यहाँ से, अ, यहाँ पे जो इन्होंने ट्रेडें दी है, कौन-कौन ट्रेड वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे ट्रेड की बात की जाए तो इलेक्ट्रीशियन, नंबर ऑफ सीट की बात की जाए तो 10 सीटें हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या चाहिए तो 25/5/2021 तक आपकी रिजल्ट और आ जाना चाहिए, है ना, पास आउट होना चाहिए। तो 10वां पास प्लस 2 साल के आईटीआई इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से, ठीक है। प्लम्बर की बात की जाए तो 2 सीटें हैं, फीटर की 2, ठीक है, कारपेंटर की 1। इस तरह से अलग-अलग ट्रेडें की यहाँ पे सीट है। अब यहाँ पे आप जब आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे आपके सामने एज लिमिट आएगी। एज लिमिट की बात की जाए तो एज लिमिट आपकी 18 से 30 साल तक है। एज कितना है, 18 से तीन तीस साल तक एज है। उसके बाद यहाँ पे आपको रिलैक्सेशन भी मिलेगा। अगर आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं तो 5 साल और ओ बी सी से बिलोंग करते हैं तो 3 साल, ठीक है। और अगर पी डब्ल्यू डी है तो आपको 10 साल की यहाँ पे एज रिलैक्सेशन मिलेंगे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो, अ, पीरियड ऑफ अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग जो आपकी अप्रेंटिस होंगे वो कितने साल की रहेंगे, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 1 ईयर की, 1 साल की रहेंगे। उसके बाद यहाँ पे कुछ आपकी रिजर्वेशन जो है वो आपको मिलेंगे S C, S T, O B C and E W S, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे बताया गया है कि 25/5/2021 यानी आप जो है इससे पहले आपको क्या होनी चाहिए, कंप्लीट होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कुछ प्रेफरेंस आपको मिलने वाले हैं। पहला प्रेफरेंस उसको मिलेगा, first preference will be given project affected family, ठीक है। जो प्रोजेक्ट अफेक्टेड फैमिली है उनको मिलेंगे। Second preference will be given candidate Baramulla district, ठीक है, जो बारामूला डिस्ट्रिक्ट से हैं उनको मिलेंगे। सक, उसके बाद थर्ड जो मिलेंगे वो जम्मू कश्मीर के जो है उनको मिलेंगे। उसके बाद फिर आप लोग को मिलेगा। यहाँ पे सिलेक्शन, अगर सिलेक्शन की बात की जाए कि किस प्रकार से सिलेक्शन होंगे, सिलेक्शन क्राइटेरिया की बात की जाए तो आप देख सकते हैं selection of apprentice shall be basis on base of merit list prepared on basis of marks ITI, ठीक है, आपकी जो आईटीआई है उसकी मार्क्स बेसिस से आपको किए होंगे, मेरिट लिस्ट बनेंगे। उसके बाद मेडिकल फिटनेस, आपको वहाँ पे मेडिकल फिटनेस देना होगा। चलिए उसके बाद आगे आप यहाँ से देख सकते हैं आ, उड़ी पावर स्टेशन गिंगल, ठीक है, जिला बारामूला, यहाँ से ये जो है निकला है। उसके बाद यहाँ पे एक चीज़ यहाँ पे देखेंगे आ, आगे आगे यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी स्टाइपेंड की बात की जाए, यानी आपको अप्रेंटिस पीरियड में कितने पैसे आपको मिलने वाले हैं, कितने स्टाइपेंड मिलेंगे, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इन्होंने लिखा है during the training period stipend will be paid according to prevailing rule. मतलब क्या है कि जो यहाँ पे रूल है स्टाइपेंड मिलने की अप्रेंटिस की, आप जैसा कि देख सकते हैं कि नाइन्टी परसेंट जो बेसिक पे होती है स्किल का, उसका नाइन्टी परसेंट आपको मिलता है, ठीक है। तो साढ़े सात हज़ार से आठ हज़ार के बीच आपकी पर मंथ मिलने वाली है स्टाइपेंड। उसके बाद आगे यहाँ पे बढ़ते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि आपको जो है कोई भी यहाँ पे आप देख सकते हैं नो बोर्डिंग, उसके बाद transporting will be provided any candidate, आपको कोई भी यहाँ पे जो है ट्रांसपो transportation will be provided to any candidate by, आपको ये नहीं मिलने वाली है। उसके बाद आगे बढ़ेंगे how to apply, उसके बाद यहाँ पे एक चीज़ और देखेंगे, who have already undergone training under the apprentice act उन्नीस सौ इकसठ ऑलरेडी एंगेज इन अदर वर्क, ठीक है, profile are not eligible to apply. इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप अप्रेंटिस कर चुके हैं अदर जगह से तब अप्लाई नहीं कर सकते हैं। उसके बाद how to apply, आपको अप्लाई कैसे करना है वो यहाँ पे आप देखेंगे। अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना होगा, must be through term and condition mention the notification. इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे ये जो रूल एंड कंडीशन दिए हैं वो आपको कंडीशन जो टर्म एंड कंडीशन इन्होंने दिया है वो होना चाहिए, मेंशन होना चाहिए जो नोटिफिकेशन में दिए हैं। बी में अगला बताया कि candidate must have valid Aadhaar card number, Aadhaar card number, mobile number, email ID, ये सारी चीज़ें आपको होना चाहिए। अप्लाइंग फॉर अप्रेंटिसशिप, अप्रेंटिसशिप की जो पोर्टल है वहाँ पे जा करके पहले आप लॉगिन करेंगे। कैंडिडेट शुड रजिस्टर्ड, ठीक है, अप्रेंटिसशिप पोर्टल आपको यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं वेबसाइट दिया हुआ है, इस वेबसाइट पे आप जाएंगे और वहाँ से आप अपना अप्लाई करेंगे। उसके बाद बताया कि the candidate has to take print out registration Applied a portal and send along with all self attested. आपको क्या करना है कि अप्लाई करने के बाद वो जो प्रिंट आउट वहाँ से निकलेगा उसको आपको भेजना होगा। कहाँ पे भेजना होगा, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं educational qualification, ITI marksheet, certificate, ठीक है, domicile certificate, copy Aadhaar card का जीरोक्स, पैन कार्ड, ये सब आपको भेजना होगा। स्पीड पोस्ट से आपको भेजना होगा। 25/5/2021 से पहले आपको भेजना होगा। भेजना किस एड्रेस पर होगा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये एड्रेस दिया हुआ है यहाँ पे, इस एड्रेस पे आप स्पीड पोस्ट के जरिए उसको क्या करेंगे, भेजेंगे, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं अगला बताया इन्होंने कि the candidate short listed, short listed shall be produce और ओरिजिनल। यहाँ पे आपको क्या होगा, जब आप शॉर्ट लिस्टेड हो जाएंगे, लिस्ट पे नाम आ जाएगा, तो आपकी ओरिजिनल सर्टिफिकेट जो है वहाँ पे चेक होगा। क्लियर है। तो ये अच्छा, last date for submission of application 25/5/2021 इसकी लास्ट डेट है। तो आप अगर आपकी ट्रेडें हैं तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही, और जानकारी के लिए, सभी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहें। इस वीडियो में इतना ही, thank you.